नमस्कार दोस्तों बहुचन समाज पार्टी की मुख्या और यूपी की चार बार की मुख्यमंतुरी रह चुकी मायवती भले ही बीजेपी बिरोधी हो लेकिन मोधी सरकार जब भी कोई ऐसा फैस्टा लेती है जिसकी तारीफ करने चाहिए तो वो तारीफ करने से भी नहीं हि चकती जबकि जहां उन्हें रखता है कि मोधी सरकार पर हमला बोलना चाहिए तो वो हमला बोलने से भी नहीं चुकती यही वजाए कि इस बार जब मोधी सरकार ने को लेकर एक एहम फैस्टा लिया तो खुद मायवती ने सरकार के इस फैसले की तारीफ की साथी एक जब्मेदार नेता के तौर पर सरकार को कुछ सुझाव भी दिये दरसल देश में भले ही कोरोना वाइरस के खिलाब दो वैक्सीन बन कर तयार हो चुकी हो लेकिन ये वाइरस अभी भी देश में तेजी से फैर रहा है जिसे लेकर कई राज अपने इस तर पर जहां लॉकडाउन लगा रहे हैं तो वहीं खुद पियम मोदी चुनावी रहस्ता के बावजूद कोरोना वाइरस के बढ़ते मामलों पर नजर बनाए हुए है यही वजाए कि उन्होंने कोरोना वाइरस पर चर्चा करने के लिए एक बार फिर से देश के तमाम मुख्यमंत्रियों के बैठक बुलाई है उद्वार की दोपहर को होने वाली इस बैठक की जानकारी जब बियस पी सुप्रियूम मायवती को मिली तो उन्होंने ट्वीट कर पियम मुदी के इस फैसले की तारीफ की और सरकार को कुछ सुझाब भी दिये अपने ट्वीट में मायवती ने लिखा कि देश में घातक कोरोना प्रकोप के दोबारा बढ़ने के खत्रे के मद्दे नजर प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी द्वारा आज सभी मुख्यमंतरियों की बुलाई गई बैठक सही और स्वागत योग्य है मैवती ने सरकार को सुजाब देते हुए कहा कि वैसे देश में कोरोना ठीका करण के अभियान को राश्ट्य नीती के तहट किंड और राज्य सरकारें और तेज वस्वगम बनाए तो बहतर साथ ही कोरोना प्रकोव के कारण देश की आम जनता को होने वाली अलग-अलग प्रकार की मुश्किलों और परिशानियों आधी को देखते हुए केंड और राज्य सरकारों से खासकर गरीबों, महनतकश लोगों और मध्यम वर्गिये परिवारों को फ्री में कोरोना वैक्स परिश्टे की तारीफ कर रहे थे, वहीं कुछ लोग उन्हें BJP जॉइन करने की भी नसीहत देने लगे। यही सोच आपको एक राष्ट्य नेता के रूप में पहचान दिलाती है। अशोग कुमार नाम की यूजर ने लिखा, बहन जी आपकी नेती सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय पर आधारित है। हम सब आपको देश का नित्यत्व करते हुए देखना चाते हैं। वहीं दिन कोरोना मामले पर जहां मोधी सरकार का साथ दिया है वहीं देश में वड़ते कोरोना के मामलो की बात करें। तो आपको बता दें के इंडिया स्वास मंत्राले के आकड़ों के मताबिक देश में कोरोना के मामले भारत में पिछले 24 गंटे में 26,291 नए मामले सामने आए देश में सक्रिय मामलो की कुल संक्या 2,19,262 है। डिस्चार्ज हुए कोरोर दस लाख 7,352 है। देश में कुल 2,99,8,038 लोगों को कोरोना वाइरस की वैक्सीन लगाई गई है। कोरोना के बड़ते आख्लों को देखते हुए पंजाब ने एक बार फिर से स्कूलों को बंद करने का फ्रासर लिया है। इसके राबा दस्वी और बार्वी बोर्ड की परिक्षाएं भी टाली जाएंगी। पंजाब के चेक्षा विभाग के मताबिक राज में 22 मार्च से आरंध होने वाली बारवी की परिक्षाँ अब 20 अप्रल से 24 माई तक करवाई जाएगी। वहीं अप्रल से शुरू होने वाली दस्वी की परिक्षाएं अब 4 माई से 24 माई तक करवाई जाएगी। जबकि सूरत में 500 बेट वाले कोरोना अस्पताल को एक बार फिट से खूला गया है जो बता रहे हैं कि देश में कोरोना वाइरस को लेकर हालात कितने बिगरते जा रहे हैं इसलिए आप भी कोरोना से बचने के लिए मास्क जरूर लगाएं और दो गस की दूरी बरकरार रखें